सबों को सुप्रभात। मैं गोपाल कुमार वर्मा आपके अपने पसंदीदा YouTube channel shubhra Institute Chatra से। आज स्पेशल क्लास है। सम स्पेशल integration के बाद partial fraction एक नया integration का लेसन है, उसी लेसन पर मैं बात करने वाला हूं। आज मैं फार्मूला को समझाऊंगा। आज integration का बत्तीसवां वीडियो बताऊंगा। Integration यूजिंग partial fraction, ये पांच स्टेप में मैं बांटा हूं। पहला step integration x minus a, इसके ऊपर क्या लिखा हुआ उसको ध्यान देंगे। Factor in the denominator, denominator nominator अंश को बोलते हैं और डिनोमिनेटर हर को बोलते हैं। नॉमिनेटर अंश को बोलते हैं और डिनोमिनेटर हर को बोलते हैं, मतलब अंश बटा हर। तो हर का हम लोग जो है सो फैक्टर कर रहे हैं। कोई क्वेश्चन x माइनस ए में रहे तो उसको a बटा x माइनस ए लिखेंगे। कोई question x minus a into x minus b रहे तो इसको a बटा ये वाला प्लस b बटा ये वाला लिखेंगे। अभी हम आपको बना के भी दिखाएंगे इस पे। पहला दूसरा एक ही है। तीसरा x माइनस बी का होल स्क्वायर रहे तो इसको जब partial fraction में तोड़ेंगे तो a बटा x minus b plus b बटा x माइनस बी का whole square. On this basis, इसके आधार पर अगर होल क्यू रहे तो एक बार बिना पावर का, एक बार पावर टू का और एक बार पावर थ्री का। और अगर ब्रैकेट में a x square plus b x plus c रहे तो इस तरह के क्वेश्चन को a x plus b by ये जो क्वेश्चन है उसके आधार पे हम लोग तोड़ेंगे। और आज सबसे महत्वपूर्ण लेसन है, इस पर एग्जाम में क्वेश्चन एक आएगा, इसकी गारंटी लेते हैं हम। तो इस क्वेश्चंस को, इसके फॉर्मूला को समझने के लिए सबसे पहले ये जो रूल दिख रहा है सबको लिख लेना होगा और उसके बाद हम क्वेश्चन बनाएंगे। दो तरह से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आपको। पहला क्वेश्चन सॉल्व होगा वो होगा इस रूल पे, और दूसरा मैं अपने माइंड से डायरेक्ट सॉल्व कर सॉल्व करके दिखाऊंगा। लेकिन आपको इसी रूल पे बनाना होगा। और जब इस पूरे लेसन में आप पारंगत हो जाएंगे, मतलब बहुत अच्छा मेहनत कर लेंगे, तब जो है सो आप जो है सो डायरेक्ट बना पाएंगे, लेकिन हम आपको बताएंगे डायरेक्ट और फॉर्मूला का रिलेशन। तो अभी एक क्वेश्चन हम लेंगे x minus a x minus b के आधार पर, जिसको हम partial fraction के आधार पर तोड़ेंगे और आज सिर्फ इसी पे बात करेंगे। एक क्वेश्चन बताएंगे, फिर इस रूल पे आएंगे, फिर इसको समझाएंगे और फिर आज छोड़ेंगे। और ये बहुत छोटा ही वीडियो होगा, 15 या 20 मिनट का, लेकिन ये जो है सो आपका पूरा लेसन को कवर करने वाला है, जिस लेसन का नाम है integration यूजिंग partial fraction. तो एक क्वेश्चन को देखते हैं हम, एक क्वेश्चन partial fraction का लेते हैं, कोई बुक का यूज नहीं कर रहे हैं हम। आई बराबर अगर कोई क्वेश्चन वन बाई या dx by dx by x into x plus two हो तो कैसे बनाएंगे। तो हमने आपको बताया कि डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर का फ्रिक्शन होना है, फैक्टर करना है। तो इस तरह के क्वेश्चन में ये दो पार्ट है, तो यहां पे हम लोग लिखेंगे वन बाई डी एक्स, तो इधर मल्टीपल होता है एक्चुअली, यहां one by x into x plus two. इसके बाद हम लोग लिखेंगे ये दो रहता है तो एक ए बटा एक्स लिखते हैं और दूसरा बी बटा एक्स प्लस टू लिखते हैं, जैसा कि ये रूल में आपको बताया गया है, जैसा कि यहाँ पे रूल है। तो इसी रूल पर बात किए हम, x minus a x minus b, a और b, यहाँ ए बी सी जो है सो कोई डिजिट है, 1 2 3 4 5 कुछ भी कोई डिजिट है। तो इस तरह के क्वेश्चन में a बटा ये वाला और प्लस b बटा ये वाला, तो वैसा ही हमने आपको यहाँ करके दिखाया, x a बटा ये वाला और प्लस b बटा दूसरा वाला। अब जो है सो इसको तोड़ते हैं हम, one by x into x plus two. इस तरह के क्वेश्चन में सबसे पहले एलसीएम ले लीजिए, x और x plus two, यहाँ a से गुना कीजिए इसको x plus two को और b से गुना कीजिए x को, गुना कर दिए। इसके बाद तो ये कंडीशन है, ये रूल है कि जैसे ही एलसीएम लेंगे तो ये और ये आपस में कट जाएंगे। अब कटने के बाद हम लोग ए एक्स के जगह ऐसा पुट करें कि एक ठो ए जीरो हो जाए या बी जीरो हो जाए। सबसे पहले जो बच गया उसको लिख लीजिए a x plus two b x. यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, यहीं पे प्रॉब्लम होता है, ठीक है। हमको ए का वैल्यू पुट करना है तो एक्स क्या पुट करे, हम आपको रूल बता देते हैं, ठीक है। रूल क्या है, कहीं बुक में लिखा हुआ नहीं मिलेगा, ये इतना बराबर एक बार जीरो पुट करना है। क्या पुट करना है, x बराबर जीरो, ए के नीचे है उसके बराबर जीरो पुट करना है और एक बार बी के नीचे रहेगा उसके बराबर जीरो पुट करना है। तो ए के नीचे x है तो x बराबर जीरो पुट कर दीजिए पूरा इसमें, तो वन बराबर ए, जहां जहां x है वहां जीरो पुट कर दीजिए, ए गुने टू टू ए, इसलिए ए का मान कितना निकल गया वन बाई टू। उसके बाद हम लोग क्या पुट करने बोले, दो कंडीशन। सबसे पहले ये रूल है, क्या रूल है उसको देख लीजिए। रूल है अगर एक चीज रहे तो ए बटा लिख देंगे, दो चीज रहेगा तो ए बटा और बी बटा लिख देंगे, जैसा कि हमने यहाँ किया, ए बटा और बी बटा लिख दिया, और ये क्वेश्चन को यहाँ लिखना होता है। इसके बाद एलसीएम लेंगे, एलसीएम ले लिए, एलसीएम लेने के बाद ये कट जाएगा, कंडीशन है जो आ गया, ये जो आ गया उसमें क्या पुट करने वाले हैं सो ध्यान दीजिएगा। एक बार ए के नीचे जो रहेगा उसको पुट करेंगे जीरो, और एक बार बी के नीचे जो रहेगा उसको पुट करेंगे। बी के नीचे क्या है एक्स प्लस टू, तो यहाँ लिखेंगे again put x plus two बराबर शून्य, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस टू। पूरे इक्वेशन में पुट कर दीजिए इसमें, एक बराबर एक्स प्लस टू बराबर जीरो पुट कर दिए, यहाँ जीरो पुट किए हैं ये, प्लस बी एक्स की जगह पे क्या रखेंगे माइनस टू, तो वन बराबर zero minus two b, one बराबर माइनस टू बी, तो बी बराबर क्या हो गया one by minus two. A और बी का मान निकल गया। उसके बाद यहाँ क्या करेंगे, देखिए कितना आसान है partial fraction, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको दो बार तीन बार चार बार आप देखिए, पूरा लेसन को क्लियर करना है तो, इसलिए dx बटा x into x plus two बराबर ए बटा ए बटा x लिखे थे प्लस b बटा x प्लस टू लिखे थे। A कितना आया वन बाई टू, बी कितना आया minus one by two. One by two बाहर निकाल दीजिए, x का log mod x minus one by two बाहर, वन बाई एक्स प्लस टू का log x plus two plus c. One by two common भी ले सकते हैं, बिना कॉमन का भी आंसर लिख सकते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन में partial fraction यूज करेंगे और दो पार्ट में तोड़ेंगे और बनाएंगे। अगर ये तीन पार्ट रहे, एक दो तीन पार्ट रहे, तो इसको ए बटा बी बटा सी बटा तोड़ेंगे। इसी तरह एलसीएम लेंगे, ए के नीचे जो रहेगा उसके बराबर एक बार जीरो लेंगे, बी के नीचे जो रहेगा उसके बराबर जीरो लेंगे, सी के नीचे रहेगा उसके बराबर जीरो लेंगे और तीनों बार जीरो ले लेंगे, ए बी सी का मान आएगा। उसके बाद ए बटा बी बटा सी बटा में जो आया उसको पुट करके integration कर देंगे। यही रूल अभी हमने आपको बताया जो कि यहाँ पर है। फिर से समझाते हैं एक बार रूल, क्योंकि हम बताएं कि एक क्वेश्चन बताएंगे जो कि इस फार्मूला पर होगा। अगर एक चीज रहे तो ए बटा, दो चीज रहे तो दो, उसी तरह अगर यहाँ तीन चीज रहे इंटू में, तीन चीज कहने का क्या मतलब, तीन जो तीन x minus a, x minus b, x minus c रहे, ए बटा बी बटा सी बटा तोड़ देंगे। अगर कोई क्वेश्चन होल स्क्वायर पर रहे, ये आगे बताएंगे अगला, ये तीन टाइप का, एक एक टाइप, दो टाइप, तीन टाइप, चार टाइप का क्वेश्चन है, तो एक टाइप के क्वेश्चन पे बात किए। दूसरा टाइप अगर स्क्वायर में रहे तब ए बटा बिना स्क्वायर का, बी बटा स्क्वायर का, क्यू रहे ए बटा बी का स्क्वायर, सी बटा इसका तीन क्यू। अगर एक्स स्क्वायर अंदर में रहे तो ए एक्स प्लस बी के रूप में तोड़ते हैं। आज हम लोग सिर्फ इस क्वेश्चन पे बात करेंगे और एक और क्वेश्चन आपको हम सॉल्व करके दिखाएंगे जो आपके लिए बहुत आसान होगा। दूसरा कोई भी क्वेश्चन ले लेते हैं अंदाज से। मान लीजिए दो बटा दो एक्स बटा ले लिए हम, एक्स माइनस वन और x plus two d x. तो कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले इसको लिखेंगे two x by x minus one और एक्स प्लस टू। ऊपर डी एक्स बाई इतना था तो d x by one by लिए, यहाँ टू एक्स है तो कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है, इसको कुछ नहीं करना है आपको। ए बटा एक बार एक्स माइनस वन और एक बार बी बटा एक्स प्लस टू। उसके बाद जो है सो हम आपको बताए कि आप एलसीएम ले लें। क्या करें, एलसीएम ले लें। ये दो टाइप का क्वेश्चन आपको कल प्रैक्टिस करके बैठना है ताकि इस पर हम डिटेल बात कर पाएं। A x plus two plus b x minus one, LCM तो सबको ही को लेने आता होगा। अब ये गारंटी है कि कटेगा एलसीएम लेने के बाद। क्या बच गया, टू एक्स बराबर a x plus two b x minus one. अब पुट क्या करना है हमको, हर बार एक बार ए के नीचे जो रहता है सो, यानी एक्स माइनस वन बराबर जीरो, इसलिए x बराबर कितना हो गया वन। पुट कीजिए x के जगह पे वन सारे कुछ सारा इक्वेशन में, तो दो गुना एक, x के जगह पे one plus two b, x minus one को तो हम लोग जीरो माने ही हैं, तो गुना जीरो, तो दो एकम दो, दो एक तीन ए, इसलिए ए बराबर दो बटा तीन है ना, बहुत आसान। इसके बाद पुट, क्या पुट करना होगा, क्या पुट करना होगा, b के नीचे जो है सो x प्लस टू बराबर जीरो, इसलिए x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस टू, क्या हो जाएगा, माइनस टू। अब इस इक्वेशन में माइनस टू पुट कीजिए, two into minus two x के जगह पे रखना है, a x plus two equal to zero put किए हैं तो यहाँ पे पूरा जीरो हो गया, प्लस बी एक्स के जगह पे क्या पुट करना है, माइनस टू, तो माइनस चार बराबर zero minus three b, minus चार बराबर माइनस थ्री बी, इससे ये जो है सो कट गया, तो b बराबर क्या बच गया, फोर बाई थ्री। नौ अब क्वेश्चन क्या है अपने पास, टू एक्स बटा एक्स माइनस वन और x plus two d x. A कितना आया है, ए बटा एक्स माइनस वन है, ए कितना आया आपके पास, दो बटा तीन, तो दो बटा तीन x minus one plus b कितना आया, चार बटा तीन, क्या है, x plus two d x बराबर दो बटा तीन log mod x minus one plus four by three into log mod x plus two plus c. यही आपका फाइनल आंसर है। तो आपको आज कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फार्मूला partial fraction का देखना है। और इस वीडियो को आप जितना बार देखें, देखने के बाद बिना देखे ये दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करें, और ये दोनों क्वेश्चन जब खुद से सॉल्व हो जाता है, दो बार तीन बार पहले वीडियो देख लेना है ताकि ये पूरे दिमाग में चला आए। बढ़िया लेसन, बड़ा लेसन है, ढाई ढाई पेज, तीन तीन पेज का बनेगा। आपका शुरुआत अच्छा होगा तो लास्ट भी अच्छा होगा। तो ये दो बार तीन बार पहले ये दोनों क्वेश्चन को देखना है, फार्मूला देखना है, और जब ये दोनों क्वेश्चन बन जाता है तो एक्सरसाइज को छेड़ना है, और जहाँ तक आपसे लगे कि बनेगा वहाँ तक कोशिश करना है, और तब बनाकर उसके बाद बात करेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, चाहे वो के सी सिन्हा हो या आर एस अग्रवाल हो या एन सी ई आर टी, सबसे आप सॉल्व कर सकते हैं। शुरू का क्वेश्चन इसी बेस पे होगा जिसको आपको सॉल्व करना होगा। धन्यवाद। होमवर्क दे दूं क्या कुछ?
कुछ होमवर्क दे देता हूँ, integration दो क्वेश्चन दे देता हूँ। X by x minus three x plus four d x, दो क्वेश्चन होमवर्क दे देते हैं, देखते हैं आपसे बनता है कि नहीं। दो एक्स प्लस तीन, कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है, ए बटा इतना लिखाएगा और इसमें थोड़ा मेहनत करना होगा आपको, ए बटा इतना बी बटा इतना, जैसे अभी हम लोग इसको तोड़े ना, ए बटा इतना बी बटा इतना, ऊपर जो है सो ऊपर रहेगा, यहाँ उसी तरह से पुट होगा। एक्स का वैल्यू, एक्स का वैल्यू जो निकालेंगे ए बटा इतना, एक्स बराबर इसमें, इसमें क्या हो जाएगा, एक्स बराबर एक बार वन पुट करेंगे और एक बार एक्स माइनस वन बराबर जीरो तो एक्स बराबर वन, और एक बार दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो तो एक्स बराबर तीन उधर गया तो तीन बटा दो, ये दो चीज़ पुट होकर बने बनेगा। ये आपका होमवर्क है जो बनाने के बाद आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। Thank you.